लेकिन उदित राज जी, सबसे पहले आपसे ही शुरुआत करते हुए, क्योंकि आप तीखा हमला बहुत सारे मुद्दों को लेकर सरकार पर साधते रहते हैं, ऐसे में ramcharitmanas को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित कर दिया जाए, इसके समर्थन में अब कई लोग आ गए हैं। बागेश्वर बाबा ने अपनी आवाज उठाई और उनके समर्थन करने वालों की तादाद बढ़ती हुई चली जा रही है। हिंदू राष्ट्र और ramcharitmanas, इन दोनों ही बयानों को किस तरह से देख रहे हैं आप, और क्या ऐसा किया जाना चाहिए?
ये टेलीविजन पर ये इन मेजॉरिटी या बहुत सारे लोग आपको दिखाई पड़ रहे हैं और टेलीविजन से, आपके टेलीविजन से या किसी के टेलीविजन से चर्चा से देश नहीं चलता है।
हम्म।
ये पूछना चाहिए इन बुद्धिमान लोगों से, कंपन की रामायण राष्ट्र ग्रंथ हो कि कृतिबा बंगाली वर्जन का हो कि वाल्मीकि रामायण हो कि तुलसीदास दुबे का रामायण है, पहले ये तो तय कर ले।
हम्म।
300 से ज्यादा रामायणें लिखी गई हैं। पहले महापुरुषों को, अकलमंदों को ये तो तय कर लो कि कौन सा रामायण को रा, रामचरित ग्रंथ, राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित करना चाहते हैं।
तुलसीदास ने जो लिखी है ramcharitmanas, उसको राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित करने की मांग कर रहे हैं बाबा बागेश्वर वाले, तुलसीदास की ramcharitmanas को।
पहले इसका तय कर ले, फिर बाद में देखा जाएगा। तो वाल्मीकि समाज क्या, तो, तो वाल्मीकि सम, वाल्मीकि भगवान का क्या होगा अपमान हो रहा वाल्मीकि समाज का। और साउथ में कंपन राम, कंपन का जो रामायण है, बंगाल में दूसरा रामायण है, तो हिंदू समाज को तोड़ने का काम कर रहे हैं लोग, उसी में झगड़ा कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
हिंदू समाज को एक करना चाहिए कि तोड़ने का काम कर रहे हैं। ramcharitmanas तो ज्यादा से ज्यादा नॉर्थ इंडिया में चलता है, लेकिन बंगाल में कौन सा रामायण है?
हम्म।
पूरा वाल्मीकि समाज, दलित समाज कितना बड़ा समाज है, वो तो वाल्मीकि जी को मानता।
आपकी कौन सी मांग है?
तो ये लोगों क्या देश तोड़ने का ठेका ले रखा है इन लोगों?
क्या रामायण को राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित कर दिया जाए?
मेरी कोई मांग नहीं है, कोई संविधान एक। अरे भाई कह तो रहा हूं, पहले ये तो तय कर ले कौन सा रामायण, पहले ये तो इनसे तो पूछिए अकलमंदों से।
हम्म। अभी अभी वाल्मीकि जी का नाम लिया आपने।
क्या अरे ये अकलमंदों, पहले 300 रामायण में तुम पहले तय, अरे भाई इनको तो पहले तय करने दो ना। ये सवाल अब इनसे बनता, मुझसे थोड़ी बनता। 300 में से तय कर ले पहले ये कौन सा रामायण ये लागू करना चाहते हैं, पहले ये तय कर लें।
हम्म। ठीक है। स्वामी दीपांकर जी आपके पास आते हुए, पहले तो आप लोग यही तय कर लीजिए कि रामायण, ramcharitmanas, श्रीमद् भगवत गीता, अब वो कौन से धर्म ग्रंथ होंगे जिसको राष्ट्रीय ग्रंथ घोषित किया जाए।
देखिए ऐसे लठ न बजे।
तो आप लोगों में भी बहुत कंफ्यूजन है और निशाने पर आप अपने विरोधियों को रखते हैं।
देखिए, मैं समझता हूँ चित्रा जी के रामायण रामायण है, चाहे वाल्मीकि जी ने लिखी हो या तुलसीदास ने, जिसे उदित भाई कहें उस रामायण को कर दीजिए।
हम्म।
<laughs> वाह।
पर रही बात जहाँ तक रही, रही बात जहाँ तक उदित बाबू की, मुझे लगता है खुद कंफ्यूज्ड है।
हम्म।
क्या बोल रहे हैं, एक बार को तीन तीन बार रिपीट कर रहे हैं।
हम्म।
मैं समझता हूँ कि आध्यात्मिक ग्रंथ आध्यात्मिक ग्रंथ रहे, कह देने मात्र से क्या सरकार कर डालेगी?
हम्म।
और अगर हो सकता है तो कम से कम इतना कीजिए कि इनकी बेअदबी करना कम से कम बंद कीजिए।
कौन कर रहा है बेअदबी?
आप अभी आपने स्वामी प्रसाद मौर्य का अपनी रिपोर्ट में जिक्र दिखाया।
हम्म।
मैं हैरत में यह सोचकर हूं, आदरणीय अखिलेश यादव जी के स्वप्न में कृष्ण आए थे और राम जी का अपमान हो रहा है, मगर अखिलेश भाई चुप हैं। मुझे ये, मुझे नाराजगी है इस बात का, और एकदम बिल्कुल निखालिस नाराजगी है, और जो कि एक सन्यासी को होना चाहिए।
हम्म। ठीक है, समाजवादी पार्टी से अभी कोई हमारे साथ नहीं है, इस वजह से इस सवाल के जवाब मैं नहीं ले पाऊंगी, लेकिन जो बातें उदित राज जी की ओर से कही गई हैं, वारिस पठान भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, स्पोक्स पर्सन एआईएमआईएम के, मैं उनके पास आऊंगी, लेकिन जल्दी से जो बातें उदित राज जी की ओर से कही गई हैं कि कंफ्यूज हैं आप लोग, कि आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किसको राष्ट्रीय धर्म ग्रंथ घोषित किया जाए, पहले खुद फैसला कर लीजिए, उसके बाद एक सुर से अपनी बात को रखिएगा।
कोई बात नहीं, को, कोई कोई बात नहीं। बेसिक अधिक अधिक बेसिक आप इससे ज्यादा महत्वपूर्ण क्या होगा कि 300 से ज्यादा ग्रंथों का उन्होंने जिक्र किया और उसी ग्रंथ में से हमने कहा जो उदित भाई का है वो कर दीजिए।
हम्म।
हम कंफ्यूज नहीं हैं, कंफ्यूज वो लोग हैं जो वोट के आधार पर, जातिवाद के आधार पर और जातियों को जातियों में बांटने के आधार पर पॉलिटिक्स करते हैं।
हम्म।
मैं 50 बार उदित भाई को कह चुका हूं चलिए मेरे साथ कुंभ, आज तक नहीं चले, और इस बार भी कुंभ आएगा फिर कहूंगा चलिए, फिर नहीं चलेंगे, और मेरे साथ बैठकर टीवी पर कंफ्यूजन वाली बातें करेंगे।
हम्म। जवाब देना चाह रहे हैं वो उदित राज जी, वो आपको बुला रहे हैं कुंभ में, जाइए उनके साथ।
पिछले तीन सालों से।
देखिए, सबसे पहले जो शंकराचार्य हैं उनकी एक जाति के मोनोपोली को ये पहले खत्म करें, तब हम शुरू करेंगे। एक दूसरा बात है कि संविधान विरोधी बात आपके चैनल पर कर रहे हैं लोग और आप भी चर्चा कर रहे हैं।
हम्म।
हमारा राष्ट्रीय ग्रंथ एक है, संविधान है, देश संविधान से चलेगा।
हाँ।
ये राष्ट्र विरोधी काम पूरे टेलीविजन पर चर्चा हो रहा है और आप चर्चा कर रहे हो, चर्चा होने दिया रहा, ये बीजेपी प्रायोजित है।
सर आपको बड़ी दिक्कत है टीवी से। उदित राज जी, शुरुआत में ही आपने कह दिया कि अरे आपको इसीलिए बुला के रखा है ना उदित राज जी, संविधान की भी बात हो, देश संविधान से ही चलेगा और चल रहा है, लेकिन अगर समाज के एक कोने से इस तरह की आवाज उठ रही है और वो फैलती हुई चली जा रही है तो उस पर हम चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि समाज के एक हिस्से में इसको लेकर चर्चा चल रही है और टीवी का यही काम है।
एक ग्रंथ
हम तो समाज का आईना है ना, जो समाज में चल रहा है उसको दिखाने का काम करते हैं। उदित जी इसीलिए आपको बुलाया है। आप बताइए कि संविधान से ही चलेगा देश, किसने मना किया है आपको?
संविधान से चलेगा चित्रा जी, संविधान से चलेगा, लेकिन ये देश के अंदर करोड़ों बेरोजगार हैं, किसानों की समस्या है, उनकी सब्जियां सड़ रही हैं या महंगाई इतना है, ये मुद्दे जिसका कोई जीवन से सरोकार नहीं है।
हम्म।
राष्ट्रीय ग्रंथ हमारा संविधान है। ये इसके मतलब संविधान के विरोध की दूसरा ग्रंथ है। ऐसी चीजों से बचना चाहिए, मेरा यही आग्रह था आपसे। आप ठीक कह रही हैं, लेकिन आपसे मेरा यही आग्रह है कि लोग मर रहे हैं और चीन उत्तर अब आक्रमण कर रहा है, क्या ये सच्चाई है? कुछ लोग बोल दिए। और आज अखिलेश यादव के अखिलेश यादव के दिल पर वो चोट नहीं बैठी हुई है। जब उनके मकान को गंगा जल से धुलवाया गया है, उन्हें पता होगा कि क्या उनको छटपटाहट था उनके यादव समाज में।
हम्म।
तो यादव समाज में बैकवर्ड समाज भले वो टेलीविजन पर नहीं है, लेकिन वो चुपचाप बैठा देख रहा है।
हम्म। हाँ।
ये मत समझिए कि कुछ जो धर्म गुरु हैं अब ये बेवकूफ बना लेंगे, इनके कहने से सारा ये
हाँ।
उदित भाई एक बात बताइए,
93 में क्या नारा दिया था, अगर वो नारा आज दे दिया जाए बीजेपी उड़ जाएगी।
नहीं, एक, एक सेकेंड, किसको आप कह रहे हैं, कौन से धर्म गुरु बेवकूफ बना रहे हैं? नहीं नहीं, एक सेकेंड, एक सेकेंड, उदित राज जी कौन से बाबा बेवकूफ बना रहे हैं, किसके लिए बोल रहे हैं आप?
एक मिनट, देखिए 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 देखिए,
इन शब्दों का इस्तेमाल किसके लिए है?
अरे बागे बागेश्वर बाबा बाबा ये पाखंडी आदमी है, इसका क्या अधिकार है कहने का कि हिंदू राष्ट्र होना चाहिए? ये संविधान विरोधी है, ये बीजेपी आरएसएस का आदमी है।
अरे लाखों लोग उनको सुनने के लिए पहुँच रहे हैं वहाँ पर, लाखों लोगों का समर्थन हासिल है उस व्यक्ति को।
अरे सुनने, ये सुनने को देश तो बहुत बड़ा है।
हाँ,
अरे लाखों लोग तो अपराधी भी तो हैं इस देश में, लाखों लोग अपराधी है, करोड़ों लोग
तो ये पाँच लाख लोग अपराधी हैं इनके हिसाब
वो
दारू भी तो पीते हैं,
से, अपराधी हैं
पाँच लाख लोग अपराधी हैं क्या? ये दीपांकर
और हर चीज के लिए लोग मिल
इनके हिसाब से।
जी का सवाल है।
जाएँगे।
वो पाँच लाख लोग जो उनको सुनने के लिए जाते हैं, क्या वो अपराधी हैं?
जो पाँच
नहीं, मैं ये नहीं कर रहा, अगर भीड़, अरे
हाँ।
नहीं, आपने कहा है भाई, अभी कैसे नहीं कह रहे आप?
आप ये ना कहिए, अरे मैं नहीं, आप देखिए, आप देखिए चित्रा जी, चित्रा जी आ, आप एक, एक, नहीं नहीं नहीं, सुन लीजिए, नहीं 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 नहीं।
उदित भाई आपने अभी कहा ही है, उदित भाई आपने अभी कहा कि अपराधी भी हैं, तो क्या वो पाँच लाख लोग अपराधी हैं?